नो मनी फॉर टेरर कॉन्फ्रेंस NMFT के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारत ने वर्ष 2022 में हैदराबाद में NMFT के तीसरे संस्करण की मेजबानी की। दो, इसकी मेजबानी विदेश मंत्रालय द्वारा की गई थी। तीन, इसका पहला संस्करण वर्ष 2018 में पेरिस में आयोजित किया गया था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए एक और दो, बी एक और तीन, सी केवल तीन, डी एक, दो और तीन। उत्तर C नो मनी फॉर टेरर कॉन्फ्रेंस NMFT संदर्भ। पीएम नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में आतंकवाद विरोधी वित्तपोषण पर तीसरे नो मनी फॉर टेरर NMFT मंत्रिस्तरीय सम्मेलन को संबोधित किया। भारत NMFT सम्मेलन के तीसरे संस्करण की मेजबानी कर रहा है। इसे गृह मंत्रालय द्वारा 75 से अधिक भाग लेने वाले देशों के साथ होस्ट किया जा रहा है। आतंकवादी एक व्यक्ति होता है, लेकिन आतंकवाद व्यक्तियों के एक नेटवर्क के बारे में है जो गरीबों और स्थानीय अर्थव्यवस्था पर गहरा प्रभाव डालता है। 18 से 19 नवंबर को आयोजित सम्मेलन आतंकवाद विरोधी वित्तपोषण पर वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय शासन की प्रभावशीलता और उभरती चुनौतियों के समाधान हेतु आवश्यक कदमों पर विचार विमर्श करने के लिए भाग लेने वाले देशों और संगठनों के लिए एक अनूठा मंच प्रदान करेगा। ये सम्मेलन पिछले दो सम्मेलनों, वर्ष 2018 में पेरिस और वर्ष 2019 में मेलबर्न में आयोजित, के लाभ और सीख पर आधारित होगा और आतंकवादियों को वित्त से वंचित करने और इसे संचालित करने के लिए अनुमेय और अधिकार क्षेत्र तक पहुंच के लिए वैश्विक सहयोग बढ़ाने की दिशा में काम करेगा। इसमें मंत्रियों, बहुपक्षीय संगठनों के प्रमुखों और वित्तीय कार्रवाई कार्य बल FATF के प्रतिनिधिमंडलों के प्रमुखों सहित दुनिया भर के प्रतिनिधि भाग लिए। सम्मेलन के दौरान चार सत्रों में विचार विमर्श किया गया, जो निम्नलिखित पर केंद्रित थे। एक, आतंकवाद और आतंकवादी वित्तपोषण में वैश्विक रुझान। दो, आतंकवाद के लिए धन के औपचारिक और अनौपचारिक माध्यमों का उपयोग। तीन, उभरती प्रौद्योगिकियां एवं आतंकवादी वित्तपोषण और चार। आतंकवादी वित्तपोषण का मुकाबला करने में चुनौतियों का समाधान करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। इन्फ्लुएंसर्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, ये शब्द किसी कंपनी की पूंजीगत संपत्ति की कमाई को दर्शाता है। दो, फिनफ्लुएंसर्स विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर स्टॉक निवेशकों को सलाह देते हैं। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर बी। संदर्भ भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी वित्तीय इन्फ्लुएंसर्स के लिए दिशा निर्देशों पर काम कर रहा है, जिन्हें लोकप्रिय रूप से फिनफ्लुएंसर के रूप में जाना जाता है। फिनफ्लुएंसर्स विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे ट्विटर, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर स्टॉक निवेशकों को सलाह देते हैं। फिनफ्लुएंसर वे लोग होते हैं जिनके पास सार्वजनिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होते हैं और जो स्टॉक में धन और निवेश के बारे में सलाह देते हैं तथा व्यक्तिगत अनुभव साझा करते हैं। उनके वीडियो में बजट, निवेश, संपत्ति खरीदना, क्रिप्टो करेंसी पर सलाह और वित्तीय प्रवृत्तियों का ट्रैकिंग शामिल है। दिशा निर्देशों की आवश्यकता। सेबी का ये कदम विभिन्न अपंजीकृत निवेश सलाहकारों की संख्या में तेज वृद्धि के बाद आया है, जो विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अवांछित सोशल मीडिया स्टॉक टिप्स दे रहे हैं। कुछ कंपनियों ने अपने शेयर की कीमतों को बढ़ावा देने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया। इन सब के सम्मिलित प्रभाव से कॉर्पोरेट धोखाधड़ी की दर तेज गति से बढ़ रही है। सेबी लगातार निगरानी और प्रौद्योगिकी का उन्नयन कर रहा है और यह कहा गया है कि धन संपत्ति के डायवर्जन से न केवल शेयरधारकों के लिए धन का क्षरण होता है, अराजकता और वित्तीय संकट पैदा होता है, बल्कि नैतिक संकट और प्रतिष्ठा जोखिम भी होता है। ऊदा देवी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये एक स्वतंत्रता सेनानी थी जो पासी समुदाय से संबंधित थी। दो, इन्होंने वर्ष 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. उपरोक्त में से कोई नहीं।
उत्तर ए। प्रसंग 16 नवंबर को उत्तर प्रदेश में विभिन्न स्थानों पर पासी समुदाय की स्वतंत्रता सेनानी ऊदा देवी की शहादत के उपलक्ष्य में कार्यक्रम आयोजित किए गए। अब के साथ साथ मध्य प्रदेश, बंगाल और बिहार के दलित पुरुष और महिलाएं ऊदा देवी को श्रद्धांजलि देने के लिए एकत्र हुए। ऊदा देवी पासी ऊदा देवी को न केवल उनकी वीरता की कहानियों के लिए बल्कि एक नेता के रूप में उनके कौशल के लिए भी याद किया जाता है, जो लोगों, विशेषकर दलित महिलाओं को अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाने के लिए जुटाने में कामयाब रही। उजीराव लखनऊ में जन्मी ऊदा देवी अवध के बेगम हजरत महल के शाही रक्षक दल का हिस्सा थीं। उनके पति मक्का पासी अवध के नवाब वाजिद अली शाह की सेना में एक पैदल सैनिक के रूप में काम करते थे। अपने पति की मृत्यु वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ने ऊदा देवी को विद्रोह में अधिक सक्रिय भूमिका निभाने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने ब्रिटिश सैनिकों के खिलाफ वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जमकर हिस्सा लिया। ENACT पहल के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, ये प्रकृति आधारित समाधानों के लिए एक एकीकृत वैश्विक दृष्टिकोण है। दो, इसे भारत सरकार और International Union for Conservation of Nature द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। तीन, IUCN ENACT सचिवालय की मेजबानी करेगा, जो पहल के कार्यान्वयन का नेतृत्व करेगा। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. एक और दो, बी. दो और तीन, सी. एक, दो और तीन, डी. एक और तीन। उत्तर D. ENACT Enhancing Nature Based Solution for an Accelerated Climate Transformation पहल मिस्र के COP सत्ताईस प्रेसिडेंसी, जर्मनी की सरकार और IUCN ने ENACT पहल विकसित की है। ये पहल प्रकृति आधारित समाधानों NBS के माध्यम से जलवायु परिवर्तन, भूमि और पारिस्थितिकी तंत्र के क्षरण तथा जैव विविधता के हानि को दूर करने के वैश्विक प्रयासों का समन्वय करेगी। एकीकृत वैश्विक दृष्टिकोण मौजूदा प्रकृति आधारित समाधान NBS प्रयासों और साझेदारी के बीच समन्वय लाएगा और सहयोग को मजबूत करेगा।
ENACT मिस्र और जर्मनी की सह अध्यक्षता में राज्य और गैर राज्य पक्षकारों का एक स्वैच्छिक गठबंधन है। IUCN ENACT सचिवालय की मेजबानी करेगा, जो पहल के कार्यान्वयन का नेतृत्व करेगा। प्रकृति आधारित समाधान जलवायु परिवर्तन से निपटने के प्रयासों में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं, लेकिन उनकी विशाल क्षमता अभी भी काफी हद तक अप्रयुक्त है। ये पहल एनबीएस प्रतिबद्धताओं को लागू करने में प्रगति पर COP 28 और उसके बाद की बैठकों को अद्यतन करने के लिए एक वार्षिक प्रकृति आधारित समाधान रिपोर्ट भी तैयार करेगी। नॉर्वे-भारत संयुक्त कार्य समूह समुद्री बैठक 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक। समुद्री बैठक का आठवां संस्करण मुंबई में आयोजित किया गया, जिसमें भविष्य के शिपिंग के लिए वैकल्पिक ईंधन के उपयोग पर चर्चा की गई थी। दो। भारत और नॉर्वे दोनों ग्रीन वॉयेज 2050 परियोजना का हिस्सा हैं। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर सी. हरित समुद्री क्षेत्र के लिए भारत नॉर्वे साथ आए। बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय मॉप्स समुद्री क्षेत्र को मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 के लक्ष्य के रूप में विकसित करने के लिए लगन से काम कर रहा है। समुद्री बैठकों पर भारत नॉर्वे संयुक्त कार्य समूह का सातवां संस्करण वर्ष 2019 में ओस्लो में जहाज निर्माण में सहयोग, नाविकों के कौशल को बढ़ाने और पर्यावरण के अनुकूल जहाजों पर आयोजित किया गया था। आठवीं जेडब्ल्यूजी समुद्री बैठक में भावी शिपिंग के लिए हरित अमोनिया और हाइड्रोजन जैसे वैकल्पिक ईंधनों के उपयोग, समुद्री क्षेत्र में हरित बदलाव के लिए समाधान तलाशने और सतत और पर्यावरण के अनुकूल जहाज पुनर्चक्रण के प्रयास पर चर्चा हुई। बैठक में सफल नॉर्वेजियन ग्रीन शिपिंग प्रोग्राम का अनुभव और विशेषज्ञता साझा किया गया। नॉर्वे ने कहा कि वो शून्य उत्सर्जन समाधान के लिए भारत हेतु प्रतिबद्ध है। नॉर्वे के पास समुद्री क्षेत्र में तकनीकी विशेषज्ञता है, जबकि भारत में समुद्री क्षेत्र और प्रशिक्षित नाविकों के बड़े पूल के विकास की अपार संभावनाएं हैं, जो दोनों देशों को प्राकृतिक पूरक भागीदार बनाते हैं। भारत और नॉर्वे ग्रीन वॉयेज 2050 परियोजना का हिस्सा हैं।
दोनों पक्ष समान लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए इच्छा, समर्पण, साझेदारी और क्षमता निर्माण पर सहमत हुए। भारत ने नवीनतम समुद्री प्रौद्योगिकी जैसे समुद्री प्रशिक्षण के क्षेत्र मांस आदि में सहयोग पर जोर दिया। भारतीय पक्ष ने नॉर्वे से ध्रुवीय जल नेविगेशन के क्षेत्र में शिपबोर्ड प्रशिक्षण का विस्तार करने का अनुरोध किया।